Hello student, मैं Shankar Kumar, स्वागत आप सभी का जादूगर math में। ये है class 10th science first terminal exam का। यहाँ पे आप देख सकते हैं फर्स्ट टर्मिनल एग्जाम है, आप लोगों का एग्जाम समाप्ति ही होने वाला है। ये ओरिजिनल question paper का सब्जेक्टिव तैयार किए हम अपने हाथों से। तो पहला क्वेश्चन आप लोगों का रहेगा इसी तरह का, प्रकाश के परावर्तन के नियमों को लिखें। पहले नंबर में यही क्वेश्चन रहेगा, इसका हम आंसर सिर्फ लिखते गए हैं, तो आप लोगों को कंप्लीट कर लेना मेरे डियर स्टूडेंट। इसको फेक मत समझिएगा, इसको फेक मत समझिएगा मेरे डियर स्टूडेंट। ये आप लोगों के लिए बहुत मेहनत लगा है इस क्वेश्चन को तैयार करने में, आंसर को तैयार करने में, इसलिए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए पहला क्वेश्चन में यहाँ पर प्रकाश के परावर्तन के नियम, तो यहाँ पे आपको लिखना है, कॉपी निकाल करके आपको नोट करते जाना, आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है। इसके बाद यहाँ पे दूसरा में लिखना है, आपतित किरण दर्पण के आपतन बिंदु पर अभिलंब तथा परावर्तित किरण सभी एक ही तल में होते हैं। अभिलंब यहाँ पे आप देख सकते हैं, इस तरह से आपको चित्र को बना लेना है। पहला नंबर में आपका यही क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। देख लीजिए यहाँ पे चित्र आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इस तरह से आपको बना लेना है। ये अभिलंब है, ठीक है, और कोण आई बराबर आपतन कोण, कोण आर बराबर परावर्तन कोण, ठीक है। तो ये आपका रहा, इसको आप स्क्रीनशॉट लेकर के उतार भी सकते हैं। चलिए अब दूसरा क्वेश्चन में आपका क्या रहेगा, देखिए दूसरा क्वेश्चन में आपका रहेगा यहाँ पे अवतल दर्पण के उपयोग को लिखने के लिए कहेगा, अवतल दर्पण के किन्हीं दो उपयोगों को लिखें, यही क्वेश्चन में लिखल रहेगा, तो आपको आंसर में देना है। सामान्यतः टॉर्च, सर्च लाइट तथा वाहनों के हेडलाइट में प्रकाश का शक्तिशाली समांतर किरण पुंज प्राप्त करने के लिए किया जाता है। दूसरा में आपको लिखना है, दंत विशेषज्ञ अवतल दर्पण का उपयोग यानी मरीजों के दांतों का बड़ा प्रतिबिंब यानी कि देखने के लिए किया जाता है। तो यानी आप ये भी बता सकते हैं, दर, इस दर्पण का उपयोग हजामती दाढ़ी बनाने के लिए भी किया जाता है। चलिए इसके बाद आप यहाँ पे आपका जो रहेगा, देखिए तीन नंबर का क्वेश्चन हम सेलेक्ट नहीं किए हैं, जो इजी सब क्वेश्चन है जो सॉल्व हुआ हमसे जल्दी जल्दी, वही क्वेश्चन को मैंने यहाँ पे सॉल्व कर दिया। अब पाँच नंबर का क्वेश्चन में रहेगा, ये जरूरी नहीं कि एक से लेके आ, सब आंसर देना है, जो आपको आता है वही आंसर में दीजिएगा, ठीक है। जैसे हम यहाँ पे पाँच नंबर का आंसर सेलेक्ट किए हैं, स्नेल का नियम क्या है, तो ये आपका पाँच नंबर में रहेगा लिखल। स्नेल का नियम क्या है, तो आपको आंसर में देना है, प्रकाश किसी निश्चित रंग तथा माध्यमों के युग्म के लिए यानी आपतन कोण की जया साइन साइन तथा परावर्तन कोण की जया साइन का अनुपात स्थिर होता है। इस नियम को स्नेल का नियम यानी स्नेल का अपवर्तन का नियम भी कहते हैं। जैसे यहाँ पे आप लिख सकते हैं साइन आई बटे साइन are.
तो ये चीज़ आपको लिख लेना है साइन आई बटे साइन आर, ठीक है, साइन आई बटे साइन आर. ये आपका पाँच रहा। आपको कितना क्वेश्चन बनाना है, मात्र आपको आठ गो क्वेश्चन रहेगा ना, उसमें चार गो क्वेश्चन बनाना है। तो ये आपका तीन क्वेश्चन हो गया। चलिए ये क्वेश्चन आपका रहेगा छः नंबर में, कहेगा उत्तल लेंस एवं अवतल लेंस में कोई दो अंतर लिखें। तो हम यहाँ पे अंतर लिख दिए, आपका छः नंबर में पूछेगा ये। तो आंसर में आपको देना है उत्तल लेंस का इधर बना लेना है, इधर अवतल लेंस का बना लेना है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको लिखना है यह किनारों की अपेक्षा बीच में मोटा होता है। इसमें लिखना है आपको यह बीच की अपेक्षा किनारों से मोटा होता है। दूसरा में लिखना है इसे अभिसारी लेंस भी कहते हैं, और इस दूसरा में लिखना है इसे अपसारी लेंस भी कहते हैं। तो ये रहा चित्र भी आपको बना देना, ये चित्र जो आप देख रहे हैं आपको इसको भी बनाना है, ठीक है। तो इसको जल्दी से नोट कर लीजिए कॉपी मेरे डियर स्टूडेंट। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। टोटल सब्जेक्टिव आपको क्लियर करके उतार लेना है ताकि एग्जाम में आपको एकदम पूरा चार गो तो हो गया, ठीक है। अब आपको रसायन शास्त्र में चार गो बनाना है, आठ क्वेश्चन पूछेगा, चार ही का जवाब देना है आपको, ठीक है। चलिए देखिए रसायन शास्त्र में पहला क्वेश्चन रहेगा रासायनिक समीकरण को संतुलित करना क्यों आवश्यक है। ये क्वेश्चन आपको यानी कि ग्यारह नंबर में रहेगा, ठीक है। तो आपको आंसर में लिखना है रासायनिक समीकरण को संतुलित करना इसलिए आवश्यक है क्योंकि किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में द्रव्यमान का ना तो निर्माण होता है ना ही विनाश, अर्थात उत्पाद तत्वों का कुल द्रव्यमान बराबर अभिकारक तत्वों का कुल द्रव्यमान होता है। तो ये आपको इतना तक आंसर लिखना है। इसके बाद आपको यहाँ पे 12 नंबर में क्वेश्चन पूछेगा, तो 12 नंबर में आपको लिखल रहेगा सूचक क्या है, एक सूचक का नाम लिखें। ये क्वेश्चन को फेक मत समझ, नहीं तो बाद में आपको पछताना पड़ेगा। कॉपी में लिख लीजिए और जाके छाप दीजिएगा। चलिए, वे पदार्थ जो अपने रंग परिवर्तन के द्वारा पदार्थ के अम्लीय, क्षारीय तथा लवणीय होने की सूचना देती है उसे सूचक कहते हैं, जैसे लिटमस पत्र, मेथिल ऑरेंज। बस आपको इतना ही लिखना मेरे डियर स्टूडेंट, ज़्यादा लिखने से आपको ज़्यादा नंबर नहीं मिलेगा। चलिए ये क्वेश्चन आपका दो नंबर है, तो आपका यहाँ पे दो क्वेश्चन बता दिए और आपको दो को बता देते हैं। चलिए तेरह नंबर में आपका क्वेश्चन रहेगा संक्षारण क्या है, सोदाहरण समझाएं। तो हम तेरह नंबर का आंसर सेलेक्ट किए हैं, यहाँ पे देख सकते हैं। तो आपको लिखना जब धातुओं का संपर्क वायु या नमी से होता है तो उसकी सतह पर अवांछनीय पदार्थ जैसे ऑक्साइड, कार्बोनेट, सल्फेट, सल्फाइड आदि बन जाते हैं, उसे संक्षारण कहते हैं। ये आपको आंसर लिखना मेरे डियर स्टूडेंट। उदाहरण में आपको लिख देना है यहाँ पे लोहे पर जंग लगना, एक उदाहरण आपको यहाँ पे दर्शा देना है, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पे कहिएगा चौदह का सेलेक्ट क्यों नहीं किए, चौदह का सेलेक्ट इसलिए नहीं किए कि आप लोगों को भी ये आंसर नहीं मिलता, ठीक है। थोड़ा सी आंसर डबल था, जो याद आपको हो जाएगा जल्दी से वही आंसर हम यहाँ पे लिखें।
अब यहाँ पे पंद्रह नंबर का क्वेश्चन में रहेगा आपका विकृति गंधिता से आप क्या समझते हैं, तो आपको आंसर में लिखना है यहाँ पे। देखिए, जब वसायुक्त अथवा तेल खाद्य सामग्री को जब लंबे समय तक रखा जाए तो वह अपचित होकर अपना खाद पदा खाद, खाद और अपना खाद और गंध को खो देती है, ठीक है, और विकृति गंधी हो जाती है, उसे विकृति गंधिता कहते हैं। बस यही आपका आंसर रहा, यही आपको लिखना मेरे डियर स्टूडेंट, बहुत ही आसानी से आप लिख सकते हैं। चलिए अब यहाँ पे जीव विज्ञान में भी आपको आठ क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो आपको यहाँ पे जवाब देना है, ठीक है। जो पाँच नंबरा क्वेश्चन बच जाएगा उसको जो है अगले वीडियो में हम बता देंगे, ठीक है। पाँच नंबरा क्वेश्चन जो बचेगा उसको हम अगले वीडियो में बताएंगे मेरे डियर स्टूडेंट, आप लोग टेंशन नहीं लीजिएगा, और टेलीग्राम में भी आपको बताएंगे। चलिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन में आपको पूछेगा स्वपोषी तथा विषमपोषी पोषण में क्या अंतर है, तो ये क्वेश्चन आपको पूछेगा, तो यहाँ पे अंतर आपको लिख देना, स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। देखिए आपको यही पूछेगा इक्कीस नंबर में, ठीक है, स्वपोषी तथा विषमपोषी पोषण में क्या अंतर है, तो आपको यही आंसर में लिख देना है। स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं इस प्रकार से, ठीक है। अब पढ़ के सुनाएंगे तो ज़्यादा भी लंबा वीडियो हो जाएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए मेरे डियर स्टूडेंट। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग लाइक कीजिएगा, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तेईस नंबर क्वेश्चन में आपका यहाँ पे पूछेगा डायलिसिस क्या है, ठीक है, क्या पूछेगा, डायलिसिस क्या है, तो आपको आंसर में लिखना है तो इसमें अपोहन रक्त संशोधन की एक कृत्रिम विधि होती है। इस डायलिसिस की प्रक्रिया को तब अपनाया जाता है जब किसी व्यक्ति के वृक्क यानी गुर्दे सही से काम नहीं कर रहे होते हैं, गुर्दे से जुड़े रोगों, लंबे समय से मधुमेह के रोगी रहते हैं, तब जा तब हम डायलिसिस का उपयोग करते हैं। तो ये रहा आपका आंसर, इसको उतार लीजिए। पाँच नंबर जितने भी क्वेश्चन बचा हुआ है अगले वीडियो में आपको बता देंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम पे भी पीडीएफ आपको सेंड कर देंगे, ठीक है।